Welcome to guys my new video. तो गाइस आज जो है मेरे पास फ़ोन आया हुआ है एम miredmi का। गाइस ये ऑन नहीं हो रहा है, इसके पावर बटन प्रेस कर रहे हैं, ये ऑन नहीं हो रहा है। और गाइस इसमें जो है चार्जिंग प्लगिंग करके आप लोग को दिखा देता हूँ, इसमें कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। तो देख सकते हैं गाइस ये ऑन भी नहीं हो रहा है और इसमें चार्जिंग प्लगिंग कर रहे हैं तो कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। तो ऐसे फ़ोन को किस तरह ठीक करना है, चलो आज इस वीडियो में आप लोग को दिखाता हूँ। पहले गाइस इस फ़ोन को ओपन कर लेते हैं और ओपन करके गाइस जो है इसे चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसे ओपन करना काफ़ी इजी है। साइड से आपको प्रेस करके पीछे का पैनल बाहर निकाल लेना है। तो गाइस इसमें जो पहला स्टेप है, मैं इसका चार्जिंग पिन को करूँगा रिप्लेसमेंट, क्योंकि ये फ़ोन ऑन भी नहीं हो रहा है और चार्जिंग भी नहीं पकड़ रहा है। तो गाइस जो पहला स्टेप होता है, पहले आपको चार्जिंग पिन को रिप्लेसमेंट करना है। तो मैं इसका चार्जिंग पिन को रिप्लेसमेंट करूँगा और देखूँगा गाइस हमारा फ़ोन ऑन हो रहा है कि नहीं। तो चलो भाई इस पहले इसका जो है चार्जिंग पिन को रिप्लेसमेंट करते हैं। इसका जो है चार्जिंग का सब बोर्ड है उसे बाहर निकालते हैं। तो ये गाइस जो है कंपनी का लगा हुआ है, तो ये काफ़ी मजबूती से चिपकाया जाता है। तो इसे निकालने के लिए गाइस यहाँ पे जो है थोड़ा सा हल्का सा ब्लोअर मारना है और ब्लोअर मार के गाइस इसे जो है किसी टूजर से हल्का सा उठाएंगे गाइस, ये हंड्रेड परसेंट निकल जाता है क्योंकि कंपनी से काफ़ी मजबूत बैठाया जाता है। तो देख सकते हैं गाइस इसे मैं किस तरह निकाल रहा हूँ। हल्का सा यहाँ पे प्रेस देना है और प्रेस दे के गाइस इसे जो है, क्योंकि ये काफ़ी नाजुक होता है, कभी-कभी गाइस निकालने में ये टूट जाता है। तो देख सकते हैं गाइस ये निकल चुका है और इसमें जो चार्जिंग पिन लगा हुआ है गाइस काफ़ी मॉइस्चर लगा है इसके अंदर। इसे क्लीन कर लेते हैं और क्लीन करके गाइस वापस इसमें जो है गाइस नया ही लगा देते हैं, क्योंकि ये काफ़ी जंग लगा हुआ नज़र आ रहा है। क्योंकि फ़ोन चार्जिंग में भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, कोई एम्पेयर नहीं शो कर रहा है। तो पहला स्टेप होता है गाइस इसका चार्जिंग पिन को करेंगे रिप्लेसमेंट। तो इसे फिटिंग करके इसमें हल्का सा पेस्ट लगा के इसे ब्लोअर से निकालेंगे। तो देख सकते हैं गाइस मैं इसे किस तरह निकाल रहा हूँ। इसे निकालना भी काफ़ी आसान है। आपको साइड पे हल्का सा पेस्ट लगाना है और ब्लोअर को हीट देके इसे जो है गाइस हल्के हाथ से उठा लेना है। तो देख सकते हैं गाइस इसमें ब्लोअर में मार के इसे अच्छी तरह से किस तरह निकालता हूँ।
कभी भी गाइस चार्जिंग पिन को निकालते वक्त में ज़्यादा प्रेशर ना दे, क्योंकि उसके जो प्रिंट होते हैं वो टूट जाते हैं। तो यहाँ पे जो है गाइस हीट दे के हल्का सा उठाना है आपको, देख सकते हैं किस तरह ये चार्जिंग पिन निकल जाता है। इसे निकालना काफ़ी इजी है। और गाइस इसे जो जिसके जो पिन के जो खांचे हैं चार, उसे जो है गाइस क्लीन करना पड़ेगा यहाँ पे जो पेस्ट लगा के। तो गाइस मैं शोल्डर का देख सकते हो इसे मैं किस तरह क्लीन करता हूँ। इसे क्लीन करने से जो है गाइस इसे बैठाना काफ़ी इजी होता है। तो देख सकते हैं गाइस ये पूरा क्लीन हो चुका है। अभी मैं इसमें चार्जिंग पिन को इस तरह रख के और इसे जो है चारों तरफ से हल्का हल्का सा शोल्डर मार दूंगा। इसे बैठाना काफ़ी इजी हो सकता है। देख सकते हैं गाइस ये बैठ चुका है और जो है इसे बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकाल के इसे साइड के जो भी पाँच पॉइंट है उसे भी अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लेते हैं। और सोल्डरिंग करके गाइस इसे काफ़ी अच्छी तरह से क्लीन करेंगे, क्योंकि जो है इसमें शोल्डर का पेस्ट लगाने से कभी-कभी शॉर्टिंग नज़र आ जाता है। और यहाँ पे जो है गाइस आप क्लीन करते वक्त में इसका माइक का काफ़ी ध्यान दें, क्योंकि कभी-कभी क्लीन करने में गाइस इसके माइक में जो है आईपी जाने से माइक ख़राब हो जाता है। तो इसे फिटिंग कर लेते हैं और फिटिंग करके गाइस आप लोग को दिखा देते हैं इसमें जो प्रॉब्लम था डेट का वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे जो है गाइस मैं इसमें चार्जिंग प्लगिंग कर देता हूँ। और गाइस ये एम्पेयर ले लिया है फ़ोन, ये चार्जिंग उठा लिया है। इसमें जो प्रॉब्लम था गाइस वो चार्जिंग कनेक्टर का था। तो गाइस अगर आप लोग के पास भी ऐसे फ़ोन आए तो पहला स्टेप होता है गाइस उसका चार्जिंग पिन को करो रिप्लेसमेंट, क्योंकि चार्जिंग पिन से ही गाइस फ़ोन जो है डेड होता है। तो गाइस अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पे थोड़ा सा टाइमिंग लगेगा क्योंकि एमआई का फ़ोन जो है थोड़ा टाइमिंग में चालू होता है। तो गाइस देख सकते हैं ये फ़ोन मेरा ऑन हो चुका है। और गाइस वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।